Hello everyone, CBSE cluster में आपका फिर से स्वागत है। Myself Sanjeet Tanwar, your biology NEET mentor. आज अपन जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो common human disease पढ़ेंगे, ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज वाले चैप्टर में से। इस चैप्टर के अंदर डिजीज से रिलेटेड क्वेश्चंस और पैथोजेंस कौन कौन से जो डिजीज कॉज करते हैं उनमें से क्वेश्चन आता है, सिम्टम्स होंगे डिजीज के, उससे बेस्ड अपन ये डिजीज करेंगे, उनके कॉजेटिव एजेंट बताऊंगा मैं, और लास्ट में अपन पीवाईक्यूज करेंगे। ठीक है, तो फर्स्ट कॉमन डिजीज जो आपको एनसीईआरटी में गिवन है वो सबसे पहले उस चैप्टर के अंदर है टाइफाइड। अब टाइफाइड है, अब सबसे पहले माइंड में क्या रखना, डिजीज किससे होती है बच्चा? Disease is caused by pathogens. Pathogens क्या होते हैं? ऐसे माइक्रोब्स होते हैं जो अपने अंदर कोई भी डिजीज ट्रांसफर, डिजीज कॉज करते हैं। These are called the pathogens. तो सबसे फर्स्ट डिजीज कौन सी है अपने? Typhoid. Typhoid is a communicable disease, communicable disease है। अब टाइफाइड का सबसे मेजर जो चीज आपको याद रखनी चाहिए, कॉजेटिव एजेंट जो कॉज करता है कि किसी बंदे को टाइफाइड कर देता है, वो कॉजेटिव एजेंट कौन सा है? Salmonella typhi. Salmonella typhi. ये दो, ये पॉइंट आपको बिल्कुल याद होना चाहिए, टाइफाइड साल्मोनेला टाइफी से होता है। अब इसके सिम्टम्स की बात करें तो टाइफाइड के अंदर का इंटेस्टाइनल अल्सर हो जाता है या फिर इंटेस्टाइनल पेन हो जाता है, और कॉन्स्टिपेशन, वीकनेस आ जाएगी, हेडेक हो जाएगा और फीवर हो जाता है 38 से लेकर 40 डिग्री सेल्सियस तक। तो मेजर सिम्टम्स की बात करें जो आपको शॉर्ट में याद भी रखने हैं, सिम्टम्स क्या है? हाई फीवर हो जाएगा, अप्रॉक्स 38 डिग्री सेल्सियस से 40 डिग्री सेल्सियस तक भी पहुंच जाता है। नेक्स्ट क्या है? इंटेस्टाइनल पेन या इंटेस्टाइनल अल्सर कह सकते हैं इसको, और हेडेक हो गया, constipation. These are the symptoms of typhoid. अब टाइफाइड डिजीज हो गया तो डायग्नोस करने के लिए कौन सा टेस्ट होता है? विडाल टेस्ट किया जाता है। तो ये जो मैं टर्म्स बता रहा हूँ ये सब कुछ एनसीईआरटी में गिवन है, तो आप मार्क करके पढ़ा करो। आप एनसीईआरटी जब रिवीजन करने जा रहे हो तो टाइफाइड का डायग्नोस टेस्ट कौन सा है? डायग्नोस किससे करेंगे सर? डायग्नोस के लिए क्या होगा? विडाल टेस्ट। क्विक रिवीजन चल रहा है आपके, मान के चलो Salmonella typhi, Widal test, diagnose, symptoms ये होते हैं। नेक्स्ट अपन चलते हैं अभी सेकंड डिजीज जो आपको गिवन है according to NCERT, that is pneumonia. Pneumonia common cold, जुकाम जैसा हो जाता है, मतलब जुकाम भी होगा, एल्वियोलाई के अंदर क्या हो जाता है, एक फ्लूइड भर जाता है जिससे ब्रीदिंग में प्रॉब्लम्स आती है। अब pneumonia causes by, that is causative agent क्या है निमोनिया का, ये मेजर पॉइंट है। कॉजेटिव एजेंट क्या, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया, और दूसरा कौन सा बेटा? हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा, हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा। ये दो कॉजेटिव एजेंट आपको याद होने चाहिए निमोनिया के लिए। अब निमोनिया के सिम्टम्स की बात करें तो निमोनिया के सिम्टम्स क्या है कि फीवर हो जाएगा, कोल्ड हो जाएगा और कफ हो जाएगा, एल्वेलाई क्या हो जाएगा, एल्वेलाई के अंदर फ्लूइड फ्लूइड केविटी भर जाएगी जिसकी वजह से एक्सचेंज ऑफ गैसेस नहीं हो पाएगा और ब्रीदिंग में प्रॉब्लम्स आएंगी। अब निमोनिया का सबसे हार्मफुल इफेक्ट क्या है कि जितने भी जो ज्यादातर निमोनिया ज्यादातर किसके अंदर, चाइल्ड के अंदर होता है, और चाइल्ड के अंदर निमोनिया होता है that is caused by Haemophilus influenza. Major symptoms जो है कि हार्म, इतना ज्यादा हार्म हो गया निमोनिया, तो जो लिप्स और नेल्स होते हैं उनको ब्राउनिश कलर से बच्चा वो कन्वर्ट होता है, ब्लूइश कलर के अंदर हो जाते हैं, तो वो है कि अपना निमोनिया पीक पर आ गया, बहुत ज्यादा हार्म करेगा बॉडी को। Is that clear? अब तीसरी डिजीज कौन सी है according to NCERT? Common cold. Common cold का कॉजेटिव एजेंट याद रखो, जुकाम के सिम्टम्स तो आपको पता ही है कि एक दो दिन में बिना एंटीबायोटिक लिए भी ठीक हो जाते हैं। कॉजेटिव एजेंट जो है वो आपको याद रखना है राइनोवायरस। क्लियर? नेक्स्ट डिजीज जो गिवन है आपको, थर्ड वन इज, अपन ने कल ही पढ़ा था, fourth one is malaria. Malaria cycle अपन ने कल ही पढ़ी है। मलेरिया कॉजेटिव बाय प्रोटोजोआ कॉल्ड प्लाज्मोडियम से होती है। प्लाज्मोडियम कौन कौन से चार के टाइप के हैं? It is caused by Plasmodium, और वो प्लाज्मोडियम कौन से हैं? प्लाज्मोडियम वाइवेक्स, पी फैल्सीपेरम, सबसे हार्म होता है ये falciparum. Next Plasmodium ovale, NCERT में गिवन नहीं है बच्चा ओवेल, बट ओवेल भी कॉज करता है, मलेरिया कॉज करता है। और next one is Plasmodium malariae, और इसके अंदर वेक्टर भी आता है, बायोलॉजिकल वेक्टर्स है या बायोलॉजिकल एजेंट कहेंगे, female Anopheles mosquito. Next disease पे चलते हैं अपन। Fifth one is amoebiasis. Amoebiasis is caused by, आपको सबके कॉजेटिव एजेंट पता होने चाहिए, it is caused by Entamoeba histolytica, histolytica. Clear? अब ये हाउस फ्लाइज को एंटामीबा हिस्टोलिका एक कॉजेटिव एजेंट, इसे एमोबाइसिस हो जाती है। अब ये हाउस फ्लाइज को वेक्टर होती है, ट्रांसफर करती है। एमोबाइसिस के सिम्टम्स की बात करें तो जो अपना वेस्ट होता है, स्टूल होता है, उसके अंदर ब्लड क्लोट्स आना स्टार्ट हो जाता है, इंटेस्टाइनल पेन होना, स्टमक पेन होना स्टार्ट होता है एमोबाइसिस के अंदर। ठीक है। नेक्स्ट डिजीज इज एस्कैरिसिस। अब नाम से पता चल रहा है एस्कैरिसिस इज कॉजेटिव एजेंट, क्या होगा इसका? एस्कैरिसिस राउंड वॉर्म। अब राउंड मेल और फीमेल, फीमेल बड़ी होती है, मेल छोटा होता है, अपन एनिमल किंगडम में पढ़ा है। तो ascariasis is caused by, ascariasis caused by ascariasis. Next जो डिजीज है गिवन है आपको वो है हाथी पांव, जिसको बोलते हैं अपन एलिफेंटियासिस। हाथी पांव, एनसीईआरटी खोलो, जहां पे एलिफेंटियासिस दे रखा है वहां पर एक, अ, मेल दे रखा है, इंसान दे रखा है, उसके जो, अ, लोअर लिम्ब है उसमें पूरी स्वेलिंग दिखा रखी है। तो लिम्फेटिक वेसल्स को ये क्या करता है, लिम्फेटिक वेसल्स को इफेक्ट करता है, पूरा लिम्फ स्टोर हो जाता है लोअर लिम्ब के अंदर। अब जब वो पूरा फिल्ड हो जाता है फ्लूइड से, तो मेनली मेल के अंदर रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं उनको भी डिफेक्ट करता है, जिसकी वजह से मेल के अंदर स्पर्म की फॉर्मेशन क्या हो जाती है बच्चा, स्टॉप हो जाती है या फिर कम हो जाती है। Is that clear? तो elephantiasis caused by, it is caused by कौन कौन से, Wuchereria bancrofti and Wuchereria malayi. Clear? ये चीजें याद रखो, लिम्फेटिक वेसल्स को डिस्ट्रॉय, लिम्फेटिक वेसल्स को इफेक्टिव करती है ये वुचेरिया बैनक्रॉफ्टी, वुचेरिया मलाई, ये कॉजेटिव एजेंट है एलिफेंटासिस हाथी पांव के। Is that clear? Next जो डिजीज गिवन है वो डिजीज है रिंगवॉर्म, दाद खाज खुजली जिसको अपन बोलते हैं normal, caused by fungi trichophyton, ये इसका है कॉजेटिव एजेंट। क्लियर? फिर डिजीज आपको गिवन है, कौन से नंबर की डिजीज, एट्थ होगी। फिर नेक्स्ट जो डिजीज आपको गिवन है जिसका कोई अभी तक क्योर नहीं है, AIDS, acquired immunodeficiency syndrome that is caused by HIV virus, human immunodeficiency virus से कॉज होता है। अब यहां पर जो ये वायरस है इसके बारे में आपको याद रख क्या कर रहे हैं, दैट इज रेट्रोवायरस। क्यों रेट्रोवायरस बोला गया सर इसको? क्योंकि इसका जो जीनोम होता है वो क्या होगा, आरएनए। ये मेजर मेजर चीजें बता रहा हूं बस आपको, पूरा का पूरा डिटेल नहीं, वो आप सब पढ़ चुके हैं, ये सिर्फ रिवीजन मोड वाला पार्ट है। तो एड्स एचआईवी रेट्रोवायरस से जीनोम आरएनए होता है इसके अंदर, और एलिजा टेस्ट भी होता है, ठीक है। नेक्स्ट डिजीज जो आपको गिवन है वो है कैंसर। अब कैंसर के अंदर क्या होता है, मेनली एक ट्यूमर बनना स्टार्ट हो जाता है, बिनाइन ट्यूमर और मैलिग्नेंट ट्यूमर। ट्यूमर्स क्या होता है, मेनली सेल का एक गुच्छा ही हो गया है, तो वो ट्यूमर बिनाइन ट्यूमर किसको बोलते हैं, जो अपने एक पर्टिकुलर ऑर्गन पर रहेगा, और मैलिग्नेंट ट्यूमर वो होगा बच्चे जो पूरी बॉडी ब्लड के थ्रू फैल जाएगा, नियोप्लास्टिक सेल डेवलप कर देगा, ठीक है। दैट प्रोसेस ऑफ मेटास्टेसिस बोलते हैं, जो ब्लड के थ्रू पूरी बॉडी में कैंसर का ट्यूमर बनना स्टार्ट हो गया। इज दैट क्लियर? अब कैंसर के अंदर डायग्नोस करने के लिए बायोप्सी भी की जाती है, सीटी स्कैन भी, एमआरआई भी होती है, क्लियर? तो मेन मेन चीजें ही डिस्कस किया अपन ने जो ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज के अंदर डिजीज दे रखी हैं। टाइफाइड हो गया, एलिफेंटासिस, एस्कैरियासिस, एमोबाइसिस, मलेरिया, और कौन सा रह गया, कॉमन कोल्ड, एड्स और कैंसर। ये मेजर डिजीज हैं गिवन एनसीईआरटी के अंदर। पॉजिटिव एजेंट याद रखो, सिम्टम्स भी आपके माइंड में होने चाहिए क्योंकि सिम्टम्स मैच द फॉलोइंग में आ सकते हैं। क्लियर हो गया? अब इसके पीवाईक्यूज करते हैं, आपको इंटरेस्ट आएगा। अब सबसे पहला पीवाईक्यूज है मैच द फॉलोइंग करना, आपको क्वेश्चन लिखा हुआ है यहाँ पर। लिस्ट वन और लिस्ट टू का मतलब क्या करना है आपको, इनको मैच करना है। Choose the correct answer from the opposite given below. अब यहाँ पर तो ringworms, filariasis, malaria, pneumonia, sir just आपने अभी अभी ये क्वेश्चन कराए हैं। अब यहाँ पर क्या है, पॉजिटिव एजेंट लिखे हुए हैं। सबसे पहले मलेरिया का Plasmodium vivax, clear, pneumonia, Haemophilus, influenza, दो आपको हिंट मिल गई है। फिलेरियासिस बोलते हैं हाथी पांव, एलिफेंटासिस को फिलेरियासिस बोला जाता है, हाथी पांव। तो फिलेरियासिस वुचरेरिया बैनक्रॉफ्टी या वुचरेरिया मलाई। बचा कौन सा, रिंगवॉर्म्स, एक फंजाई, ट्राइकोफाइटन। अब यहां पर आ जाओ, डी कहां पर है, फर्स्ट का डी, फर्स्ट का मतलब डी का क्या जाए यहां पे फर्स्ट। अब यहां पे तो डी का फर्स्ट है, मलेरिया सी का क्या है, फोर्थ। अब सी का फोर्थ भी गिवन है आपको, इन दोनों ऑप्शन देखो थोड़े नियर बाई है। फिलेरियासिस का थर्ड, बी का थर्ड, बी का थर्ड कहां पर है, यहां पर, तो हिंट मिल गई ना आपको। द करेक्ट आंसर ये वाला है, इसमें वन टू और फर्स्ट टू थ्री और फोर्थ, ऑप्शन टू इज करेक्ट बच्चा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें अब। अब ये क्वेश्चन NEET 2012 के अंदर इजी क्वेश्चंस भी आते हैं, ऐसा नहीं है कि जो आप देखते भी कर सकते हो, बट उन क्वेश्चंस को भी पढ़ने की रिक्वायरमेंट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें अब। In which disease does the mosquito transmitted pathogens, जिसमें कॉजेड में एक तरह से वेक्टर का काम कौन कर रहा है, मॉस्किटो कर रहा है, causes chronic inflammation of lymphatic vessels. अब यहां पर सर आपने बताया था लिम्फेटिक वेसल्स में हाथी पांव, एलिफेंटासिस बोला था ना, लिम्फ नोड को इफेक्टिव करता था लिम्फेटिक वेसल्स पे, सीधा सा इसका आंसर ही लगाना है, एलिफेंटियासिस। Is that clear? ये क्वेश्चंस आपका है बच्चे 2018 के अंदर पूछा गया है। तो क्वेश्चन बहुत ज्यादा टिपिकल नहीं आते हैं कि बहुत ज्यादा टिपिकल आते हैं, बस आपका कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। एनसीईआरटी को अवॉइड नहीं करना, एनसीईआरटी को आपको लाइन टू लाइन आनी चाहिए, हर एक लाइन आपको पढ़ी हुई आनी चाहिए, समझ में आनी चाहिए। साथ में आप लास्ट ईयर के पीवाईक्यूज एमसीक्यूज कर लो, वो आपके लिए बेनिफिशियल होने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चे। Identify the site where the Wuchereria bancrofti is normally found in the human body. अब वुचरेरिया आ गया, इसका मतलब बार्ट डिजीज कौन सी है, एलिफेंटियासिस।
क्लियर? अब यहां पर muscles of legs, blood vessels of the thigh region, skin between the fingers and lymphatic vessel of the lower limb. सीधा सीधा आ रहा है answer, lymphatic vessels of lower limbs. और ये क्वेश्चंस कब पूछा गया? 2013 के अंदर। लेवल देखो, कई चैप्टर्स ऐसे होते हैं इंटरेस्टिंग होते हैं, समझने वाले होते हैं, क्वेश्चन उसमें से इजी आते हैं। जैसे ये चैप्टर इंटरेस्टिंग है, आपको डिजीज के, आपको ड्रग्स के रिलेटेड भी क्वेश्चन है, तो इजिली हो जाएगा ये चैप्टर के सारे questions. Next, motile zygote of plasmodium occurs in, ये पता होना चाहिए, बताओ बेटा, ये मलेरिया साइकिल है, मोटाइल जाइगोट पूछा है ऑफ प्लाज्मा, इन्फेक्टिव स्टेज क्या थी? स्पोरोजाइट थी, बट जाइगोट जो बना वो किसमें बना? मॉस्किटो के गट के अंदर बनता है ना। इट मीन जो फर्टिलाइजेशन मॉस्किटो गट में ही होगी। Gut of female Anopheles mosquito, salivary gland of Anopheles, human RBC, human liver. Zygote की बात हुई है तो gut of female Anopheles mosquito. Clear बच्चे? Next, common cold different from pneumonia in that. अब ये क्वेश्चंस NEET 2012 के अंदर पूछा गया है। लेंदी क्वेश्चन देख के कई बच्चे ऐसे तो पढ़ते ही नहीं है। लेंदी क्वेश्चन स्टेटमेंट सारी पढ़ोगे, पढ़ना जरूरी, उसमें से स्टेटमेंट से एक क्वेश्चन निकल के आता है और इतना टफ नहीं होते लेंदी क्वेश्चन जो होते हैं हल्के से, बस क्वेश्चन करने में टाइम लगता है इनके अंदर। निमोनिया के लिए common cold different from pneumonia, common cold different क्यों है? Pneumonia is a communicable disease, correct है ये बात तो। Whereas common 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 cold nutritional deficiency disease है क्या? ये जो नहीं भाई न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी है तो कॉमन कोल्ड हो गया मुझे, ऐसा तो है ही नहीं है। इस स्टेटमेंट को हटा दें। Next, pneumonia can be prevented by live attenuated bacterial virus, whereas the common cold has no effective vaccine. जरूरी नहीं है बच्चा कि लाइव ही डाला जाए, पैसिव और एक्टिव दोनों ही आ सकते हैं। क्लियर? नेक्स्ट में common cold is caused by virus where pneumonia is caused by a bacterium. यहां पर एक तरह से ये तो सेम, ये भी चीज सही है। अब इसमें देखो थर्ड फोर्थ वाला pneumonia pathogen infect alveoli, major आपको देखना जो एक एग्जैक्ट आंसर जो एक तरह से माने एक्यूरेट क्या आना चाहिए डिफरेंस, तो डिफरेंस एक्यूरेट क्या है? Pneumonia pathogen infect alveoli whereas the common cold affect the nose and the respiratory passage of but not the lungs. तो कॉमन कोल्ड मेजर जो डिफरेंस है कि भैया निमोनिया जो होता है वो निमोनिया अपने लंग्स को इफेक्टिव करता है, कॉमन कोल्ड होता है वो अपने नोज के अंदर इफेक्टिव हो जाता है। क्लियर? ये क्वेश्चन भी 2012 में आया हुआ है। Next question, infection of ascariasis. Ascariasis disease थी, एस्कैरिस ने किया, usually occurs by eating imperfectly cooked pork, tsetse fly, mosquito bite, drinking water containing eggs of ascariasis, contaminated food और वाटर से हो जाता है बच्चे ये। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? Drinking water containing eggs of ascariasis. ठीक है, रिंगवॉर्म से। अब ये क्वेश्चन में 2013 में पूछा गया है बच्चे। क्वेश्चंस कर पा रहे हो, इसका मतलब आपका कंसेप्ट क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें।
The active form of Entamoeba histolytica, अब एंट अमीबा हिस्टोलिका एमोबाइसिस डिजीज के बारे में बात कर रहे हैं। फीड्स अपॉन एंट अमीबा हिस्टोलिका बेटा एमोबाइसिस डिजीज किया। अब वो कहां पर मिलते हैं mainly? Erythrocyte mucosa and submucosa of colon. Colon की बात होगी, इसका मतलब वो किसकी बात कर रहा है भैया? लार्ज इंटेस्टाइन की बात कर रहे हैं। Mucosa and submucosa of colon only, food in the intestine या ब्लड ओनली। क्या पूछा था? Active form of Entamoeba histolytica. Active form of Entamoeba histolytica बच्चा अपने कहां पर होती है? इंटेस्टाइन के कौन कौन से रीजन पर? एरिथ्रोसाइट आरबीसी के, एरिथ्रोसाइट म्यूकोसा और submucosa of colon. Is that clear? तो ये मेनली क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन 2015 में पूछा गया था बच्चे। तो मेनली ये शॉर्ट टॉपिक्स अपन ऐसे करा रहा हूं बच्चा मैं, आपकी रिकॉर्डिंग आपने पहले भी देखा होगा, मलेरिया का भी हो चुका है और अपन स्पर्मेटोजेनेसिस भी किया है। आज ये कॉमन डिजीज, इसमें ज्यादा आपको माइंड लाने की जरूरत नहीं है, आपको पॉजिटिव एजेंट याद होने चाहिए। पॉजिटिव एजेंट से रिलेटेड ही क्वेश्चन लगभग पूछे जाते हैं, या इफेक्टिव ऑर्गन के डिजीज से वो कौन सा ऑर्गन इफेक्ट हुआ है बच्चे, ठीक है। तो समझ में आया अच्छे से, क्वेश्चंस भी हुए हैं, अच्छा लगा हो तो बच्चा आप चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, लाइक तो बनता ही है, लाइक तो आपको कर, कोई भी वीडियो देखो आपको लेक्चर अच्छा लगता है तो लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। और फोकस किस पे रखो आप? NEET 5 मई को जो आपका एक तरह से मान लो 5 मई को आपको एक बहुत बड़ा युद्ध है जिसपे आपको जीतना है, ठीक है ना। हम सब आपके साथ है, अच्छे से पढ़ो, जो भी प्रॉब्लम्स हो वो शेयर करो, आप कमेंट्स भी कर सकते हो, सर ये चीज समझ में नहीं आई, इस कमेंट्स होगा तो आपको आंसर्स भी दिया जाएगा, ठीक है। होप आपको टॉपिक समझ में आया होगा। ओके बेटा, बाय बेटा, टेक केयर।